एक बार की बात है, बुद्ध पहाड़ों में बसे एक सुदूर गांव की यात्रा पर निकले। ग्रामीण अपनी सादगी और दयालुता के लिए जाने जाते थे, लेकिन वे गरीब भी थे और उन्हें अपना पेट भरने के लिए संघर्ष करना पड़ता था। जैसे ही बुद्ध ने गांव में प्रवेश किया, उन्होंने देखा कि लोग अपनी गरीबी के बावजूद उल्लेखनीय रूप से संतुष्ट थे और एक दूसरे की मदद करने के लिए हमेशा तैयार रहते थे। उन्होंने ग्रामीणों को एक मूल्यवान सबक देने का फैसला किया। बुद्ध ने ग्रामीणों को इकट्ठा किया और कहा, मेरे पास आप सभी से एक प्रश्न है। यदि आपके पास एक बहुमूल्य रत्न, बहुत कीमती रत्न मिल जाए तो आप क्या करेंगे? ग्रामीणों ने एक पल के लिए सोचा और उत्तर दिया, हम इसे पूरे गांव के साथ साझा करेंगे ताकि हर कोई इसके मूल्य से लाभान्वित हो सके। बुद्ध मुस्कुराए और आगे कहा, यही वह ज्ञान है जो मैं आज प्रदान करना चाहता हूँ। अनमोल रत्न की तरह जीवन में सबसे मूल्यवान खजाने दया, करुणा और एकता हैं। इन गुणों को एक दूसरे के साथ साझा करें और आपका गांव फलता फूलता रहेगा। ग्रामीणों ने बुद्ध के शब्दों को हृदयंगम कर लिया और वे दया और करुणा का और भी अधिक लगन से अभ्यास करने लगे। उन्होंने ज़रूरत के समय एक दूसरे की मदद की और अपनी एकता का जश्न मनाया। समय के साथ गांव न केवल भौतिक रूप से बल्कि आत्मा में भी विकसित हुआ। उनके कार्यों ने यात्रियों को आकर्षित किया और उनके गांव में समृद्धि लाई। कहानी का सार यह है कि सच्ची संपत्ति भौतिक संपत्ति से नहीं मापी जाती, बल्कि हमारे दिलों की समृद्धि और दूसरों के साथ प्यार, दया और करुणा साझा करने की हमारी इच्छा से मापी जाती है।